हे गाइस, कैसा था ये ड्रामा? वेल गुड मॉर्निंग। शुरुआत मैंने ड्रामा से इसलिए की क्योंकि आजकल हर जगह ड्रामा ही चल रहा है। सबसे बड़ा ड्रामा तो चल रहा है yeh rishta kya kehlata hai में। ऑब्वियसली आप लोग थंबनेल देखकर समझ गए होंगे कि आज का वीडियो किस बारे में है। तो Ruhi के expose होने की कहानी कैसे आगे बढ़ने वाली है वो भी बताने वाला हूं इस वीडियो के अंदर। उसके अलावा Armaan और अभीरा की शादी का वो ट्विस्ट क्या है जो बहुत कमाल का है, रोंगटे आपके जरूर खड़े कर देगा, लेकिन आगे जाने के बाद सच में सब कुछ अच्छा होगा। वेल, क्या है स्टोरी बताने वाला हूं। एक छोटी सी request, subscribe to my channel, मुझे बहुत सपोर्ट मिलेगा आपका। Thank you so much, let's start the video. तो ये बात मैंने आपको कल ही बता दी थी कि Armaan और अभीरा दोनों शादी के लिए रेडी हैं। आपने प्रोमो में भी देख लिया होगा और वो प्रोमो देखकर आप में से कई सारे लोग मुझे मैसेज भी कर रहे हैं कि वो जो थ्री फ्रेम का शॉट है जिसके अंदर Armaan, अभीरा और Ruhi एंडिंग फ्रेम में सब जगह तीनों आते हैं और शादी की बात होती है, तो अब शादी का ट्विस्ट क्या है और सबसे इंपॉर्टेंट चीज Ruhi expose कैसे हो। तो देखिए, एक ट्विस्ट जो सबसे बड़ा है इस शो में फिलहाल वो ये कि Armaan और अभीरा दोनों शादी के लिए तैयार तो हो गए हैं, दूल्हा दुल्हन दोनों आ तो गए हैं, लेकिन आपको याद है ना वो मैसेज जो Ruhi ने एक अनजान शख्स के थ्रू भिजवाया है, वो मैसेज Armaan जब देखता है तो Armaan, obviously being Armaan, he is a very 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 good guy, Armaan सोचेगा कि ये क्या हो रहा है, ये क्या अनर्थ होने जा रहा है। एक जगह हम लोग इतना अच्छा काम कर रहे हैं, शादी का काम कर रहे हैं, शुभ विवाह हो रहा है, और दूसरी तरफ कोई इंसान सेम डे अपनी जान देने जा रहा है और वो इंसान कोई और नहीं बल्कि घर का ही एक सदस्य है। भला है या बुरा है, जैसा भी है, घर का ही एक सदस्य है। बस ये चीज जानने के बाद Armaan से रहा नहीं जाएगा एंड एक अच्छे इंसान की तरह, माइंडेड, एक अच्छे इंसान की तरह Armaan वहां से गायब हो जाएगा क्योंकि वो इस इंसान का पीछा करे। अब ये गायब होने वाली बात आगे कहां जाएगी वो मैं आपको बाद में बताऊंगा, लेकिन अब बताता हूं कि इसके बाद क्या होने वाला है। Armaan जाएगा उस इंसान के पीछे, उस शख्स का पीछा करते हुए। ऑब्वियसली उसने मैसेज जान लिया है Ruhi का कि Ruhi कहां पर है, तो Ruhi के पास ही जाएगा। जब Armaan वहां से गायब होगा तो अभीरा को भी टेंशन होगी कि Armaan गया तो कहां गया, और वो भी शादी के बीच में, यानी कि शादी का मंडप पर चढ़ने वाले हैं वो लोग, गाजे बाजे आ गए हैं, पूरी दोनों फैमिलीज हैं, और ऐसे में Armaan शादी छोड़कर कहां जा रहा है। लेकिन यहाँ पे अभीरा को पूरा ट्रस्ट है कि Armaan अभीरा को धोखा तो नहीं दे सकता, शादी छोड़कर या शादी तोड़कर भागने वालों में से नहीं है Armaan, वरना यहां तक बात आती ही नहीं।
अभीरा को यह नहीं पता है कि Armaan Ruhi का मैसेज पढ़कर या Ruhi के बारे में जानकर Ruhi के पास गया है। अब मेन चीज जो expose वाली बात है, देखिए ये मुझे पूरी गट फीलिंग है कि Armaan अगर Ruhi के पास गया है तो Ruhi Armaan के सामने expose 100% हो जाएगी, क्योंकि Armaan को पता है कि Ruhi के इरादे क्या है। अब जब वो वहां पर पहुंचेगा और अगर Ruhi से मिलेगा तो Ruhi उसे दिल की सारी बात बताएगी जो भी उसकी भड़ास है। अब ऐसे में ये बात तो पक्की है कि वो जो प्रेगनेंसी वाली रिपोर्ट है या फिर अभीरा के साथ और Armaan के प्यार के बीच में जो जो प्रॉब्लम्स आ रही थी अभी तक, वो सारी Armaan को पता चलने वाली है। मेन चीज ये है, अभीरा जो कि वहां से निकलकर Armaan का पीछा करती है, Armaan के पीछे भागती है, क्या वो Armaan तक पहुंच पाएगी? क्या उसे पता चलेगा कि Armaan गया कहां पर है? बहुत इंटरेस्टिंग चीज है, मैं जल्द ही आपको बताऊंगा जैसे ही मेरे पास कंफर्मेशन आएगा इस बारे में। बट ये शादी ट्विस्ट वाली है, ग्रैंड वेडिंग। आप बोल रहे थे ग्रैंड वेडिंग नहीं है, भैया बहुत बड़ी ग्रैंड वेडिंग है। आप इन सीन्स को आने दीजिए टीवी पे, आपको पता लगेगा कि कितनी बड़ी ग्रैंड वेडिंग है। लेकिन इस ग्रैंड वेडिंग में दूल्हा दुल्हन दोनों ही निकल लिए हैं, भाग लिए हैं। तो ये सबसे बड़ी अपडेट, exclusive update जो मैंने आप तक पहुंचाई। अगर आपको अच्छा लगा हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए। वीडियो खत्म नहीं हुआ है, आगे भी बता रहा हूं, दो मिनट। मैंने आपसे पहले कहा था कि रोहित जो है वो Armaan से सबको मिलने को रोकने वाला है, क्योंकि रोहित खुद चाहता है कि Armaan अपने लाइफ के डिसीजन खुद ले। Armaan खुश होकर साइकिल चलाता है पूरे घर में, दादी सा के खिलाफ चला जाता है, अ, अभीरा से मिलने जाता है, अभीरा के घर पे अभीरा को समझाता है और अभीरा उसकी बात मान जाती है। ये सारी की सारी चीजें आज के एपिसोड में आपको देखने को मिलने वाली है। सो if you think कि मैंने आपको सही अपडेट दी थी तो आपसे अप्रिसिएशन जरूर चाहूंगा एंड एक प्यारी सी रिक्वेस्ट एक बार फिर से करूंगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। बट इस सब के बाद सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो मेरे दिमाग में बार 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 उठती है और वो ये कि मान लीजिए Ruhi expose हो गई और मान लीजिए कि ये बात रोहित को भी पता चल गई, तब रोहित का क्या होगा? इस सिचुएशन को जरा समझिए। यहां पर बिना कुछ किए Armaan फिर से प्रॉब्लम में आ सकता है, क्योंकि रोहित अभीरा और Armaan दोनों की शादी से बहुत खुश है। इनफैक्ट आपको याद हो तो रोहित ने ही पहले कहा था दादी सा को कि वो तब तक फैमिली बिजनेस नहीं आगे बढ़ने देगा खुद की तरफ से जब तक कि Armaan और अभीरा की शादी नहीं हो जाती। अब ऐसे में अगर Ruhi की ये बात रोहित को पता चलती है तो जरा सोचिए रोहित के ऊपर क्या गुजरेगी, रोहित पूरी तरह से टूट जाएगा और ऐसे में इंसान क्या करे उसे कुछ समझ में नहीं आएगा। सबसे पहली चीज ऐसे में इंसान ब्लेम करना ही करता है। अब रोहित के लिए कोई ब्लेम करने वाला है इस पूरे घर में सबसे पहले तो वो है the one and only Armaan. तो बात घूम फिरकर Armaan पर भी आ सकती है अगर रोहित को यह बात पता चली कि Ruhi ने क्या किया है शादी के दिन।
और उसके बाद रोहित क्या कदम उठाएगा, वेल, ये अभी तक किसी को नहीं पता, क्योंकि शायद अभी तक इसकी स्क्रिप्ट लिखकर नहीं आई है। आई होप रोहित कुछ ऐसा ना करे शो के अंदर कि जिससे बहुत बड़ा बखेड़ा खड़ा हो जाए। एंड इसके अलावा कमाल की पिक्चर्स yeh rishta kyakehlata hai कि एक्टर्स डाल रहे हैं अपने अपने इंस्टाग्राम पर, आप भी जाकर देखिए, मजा आ जाएगा। rohit purohit, samriddhi shukla, रोमित राज पराशर, बहुत सारे लोग, ऑलमोस्ट हर एक्टर इस वक्त जो शादी के अंदर उन्होंने जो अटायर पहना है, जो कि बहुत रेयरली होता है, उस अटायर में ऑब्वियसली तस्वीरें डाल रहा है। आई थिंक आपको भी जाकर देखना चाहिए और हू नोज उन तस्वीरों के जरिए आपको कोई क्लू मिल जाए। अगर मिले तो मुझे जरूर बताइएगा, मैं पता करता हूं फिर उसके बारे में कि वो क्लू कहां तक जा सकता है। टीआरपी भी आने वाली है सारे शोज की, तो आप जिन जिन शोज को देख रहे हैं उन शोज की टीआरपी के लिए प्रिपेयर रहिए। आई एम श्योर बहुत अच्छी टीआरपी आएगी एंड स्पेशली yeh rishta kyakehlata hai कि टीआरपी बढ़ने के पूरे चांसेस हैं। लास्ट वीक जिस तरीके से ट्रैक चला, कभी खुशी कभी गम, अब धीरे धीरे चीजें और खुशी की तरफ आ रही हैं। आई एम श्योर इस बार टीआरपी बढ़ेगी, बढ़नी ही चाहिए। What do you think, write in comment box. और अगर आपने यहां तक इस वीडियो को देखा है तो एक बात और आपको बता दूं, आप में से कई सारे फैंस मैसेज कर रहे हैं, प्राइवेट मैसेज भी कर रहे हैं। लेट मी टेल यू कि अब धीरे धीरे जितने भी फैंस, जितने भी व्यूअर्स yeh rishta kyakehlata hai के हैं, उनकी बात मैं दिल तक नहीं रखूंगा। उनकी बात आई थिंक इस मीडियम के जरिए पूरी दुनिया में शेयर करनी चाहिए। तो I will try my best कि रोज एक नहीं, दो नहीं, बल्कि कई सारे जितने भी व्यूअर्स हैं जो इंस्टाग्राम पर मुझे मैसेज कर रहे हैं, उन सब के मैसेजेस मैं जरूर पढ़ूं और वो लोग क्या सोचते हैं वो आप सबके साथ जरूर शेयर करूं, so that we can be a good big happy family. So keep messaging, keep watching yeh rishta kyakehlata hai on Star Plus and Disney Plus Hotstar, and subscribe to my channel for more updates. Take care.